तो यहाँ पर एक बात को लेकर हम चर्चा कर रहे थे कि परमेश्वर, हम अपने आप को आत्मिक कहते हैं, लेकिन हमें जरूरी है कि कुछ बातों को हम अपने जीवन में सीखें। परमेश्वर चाहते हैं कि ये ऐसी आदतें हमारे जीवन में होनी चाहिए, जैसे कि धन्यवाद करना। अब वो हमारे अंदर वो एक बाय डिफॉल्ट, जब भी हम परमेश्वर के पास जाए, कुछ भी काम करें, कहीं भी जाए, तो हमें हमारे अंदर वो एक आदत सी हो जानी चाहिए कि हम परमेश्वर का धन्यवाद करते रहे, हम परमेश्वर के गुणगानों को दूसरों के आगे जाहिर करें। परमेश्वर ने जो काम हमारे जीवन में किया है वो हम याद रखें, लोगों को बताएं। ऐसी आदतों के विषय में, ऐसी बातों को लेकर हम बहुत लंबे समय से, वक्त से हम चर्चा करते आ रहे हैं। और एक बात के विषय में जो हमने शुरुआत की, चर्चा की, डिस्टर्बेंस आया बीच में, यहोवा की यह वाणी है, जैसे हमने, हाय उन बलवा करने वाले लड़कों। एक चीज के बारे में हमें सीखना बहुत जरूरी है प्यारो, कि हम, हम ये सीखे, हम एक आदत बना ले कि हम prarmeshwar ki icchaओं को ढूंढे, हम परमेश्वर के पास जाए और परमेश्वर से हम पूछे कि हम इस विषय में क्या करें। समझो कि कोई डिसीजन हमें लेना है, कुछ काम करना है, हम दो रास्ते हैं आगे, या तो दो से ज्यादा है। हमें परमेश्वर की सलाह लेना बहुत जरूरी है, क्योंकि हमारा जीवन जिस परमेश्वर ने बनाया है वो यह चाहते हैं कि हमारे जीवन में जो, जो भी, अ, समय आए वो अच्छा आए, और हमारी भलाई के विषय में परमेश्वर, अ, चाहता है, भलाई चाहता है कि हमारी भलाई हो। तो यहाँ पर जैसे हमने bible से पढ़ा है कि आपने पढ़ा होगा, जो मैं फिर से आपके विष-, आपके लिए पढ़ता हूँ। यहोवा की यह वाणी है। फिर आगे हम बढ़, अगर बढ़े तो उसमें लिखा, लिखा है, युक्ति तो करते हैं परंतु मेरी ओर से नहीं, वाचा तो बांधते परंतु मेरी आत्मा, आत्मा के सिखाए नहीं, और इस प्रकार वो पाप करते हैं। मुझसे बीन पूछे मिस्र को जाते हैं। परमेश्वर को पूछे बिना हम काम करते हैं, परमेश्वर की सलाह मांगे बिना हम डिसीजन लेते हैं। सब सुन रहे हैं ना? सुन रहे हैं? ओके।
अगर आज के विषय में आप अगर सीरियस बनोगे तो मैं यही विश्वास कर सकता हूं कि आपके जीवन में बहुत सारे ऐसे मोड़ आएंगे जहां परमेश्वर इंटरफियर करेंगे, परमेश्वर आपको रोकेंगे, परमेश्वर आपको अपनी सलाह देंगे, परमेश्वर सही रास्ता चुनने के लिए आपकी मदद करेंगे, परमेश्वर आपको सही डिसीजन लेने के लिए पवित्र आत्मा की सहायता आपको देंगे। परमेश्वर कहते हैं वो मिस्र को जाते हैं लेकिन मैं मुझे पूछे बिना वो काम करते हैं, लेकिन मेरा मैं, मुझे वो मेरी सलाह नहीं लेते। Take counsel but not of me, वो सलाह लेते मेरी नहीं। बहुत जरूरी है प्यारो कि हम सलाह किससे लेते हैं, बहुत जरूरी है कि हम किससे पूछते हैं कि हम क्या करें। क्या आप ये विश्वास, आप इसी विश्वास के साथ चलते हो जिनका परमेश्वर के साथ कोई सीधा या सही संबंध नहीं है, उससे आप सलाह लोगे? क्या आप विश्वास करते हो? क्या आप ये जानते हो कि उनके द्वारा कौन आपको सलाह देगा? याद रखना, थोड़ी ही मिनटों में मैं क्लियर करने वाला हूं कि जो व्यक्ति की आप सलाह ले रहे हो वो कैसी सलाह दे, दे सकता है। लेकिन बहुत जरूरी है कि परमेश्वर की सलाह हम ले, परमेश्वर से पूछे। जैसे अभी तीस यशायाह तीस और दो में लिखा कि that walk down to Egypt, वो इजिप्ट को जाते हैं बट हैव नॉट काउंसिल, उन्होंने मुझसे पूछा नहीं है। याद रखिए, we all need guidance and direction. हम सबको जरूरत है कि हमें गाइडेंस मिले, हमें आ, आ, सही दिशा, हम दिशा के विषय में हमें पता चले। हमारे जीवन में बहुत सारी चैलेंजेस आती है, बहुत सारे प्रश्न आते हैं, बहुत सारी ऐसी अवस्थाएं आती है, बहुत सारे ऐसे मोड़ आते हैं जहां पर हम कंफ्यूज हो जाते हैं। हमें लगता है हम कहाँ जाए, क्या करें। तब जरूरत है कि आप परमेश्वर की सलाह को मानो। मानना बाद में है, पहले सलाह को ढूंढो, परमेश्वर के पास जाइए। आप परमेश्वर से आप पूछिए आप क्या करें, आप क्या कर सकते हो, कौन से वो मोड़ पर कहाँ जाए आप, लेफ्ट राइट सीधे या वापिस लौट जाए।
यशायाह 28 में 28वें चैप्टर में बहुत अच्छा लिखा है, उनतीसवीं आयत में, the Lord of host is wonderful in counsel. अद्भुत है वो सलाह देने में, वो सहायता करने में अद्भुत है। जो भी उनको पूछता है उनके लिए वो सलाह देता है, उनको वो कहता है। अगर आप परमेश्वर को पूछेंगे तो वो आपको बताएगा, कहेगा मांगो तो मिलेगा। उनको नहीं मिला क्योंकि वो मांगते नहीं है। आप अपने जीवन में, अपने बिजनेस के विषय में, अपने जीवन के हर एक मोड़ पर, अगर आप घर लेने जाते हो, आप बिजनेस नया स्टार्ट करते हो, आप किसी मोड़ पर आकर खड़े हो, जब कंफ्यूज हो, एक दो तीन चार, चार रास्ते दिखाई दे रहे, बहुत सारे ऑप्शन हैं, बहुत कंफ्यूज हो, क्या आपके अंदर वो आदत है कि आप परमेश्वर के पास जाकर परमेश्वर से पूछे कि प्रभु ये तेरी इच्छा के अनुसार है, क्या मैं आगे बढ़ूं, क्या प्रभु इस चीज में मैं हाँ कहूं या ना कहूं? आदत नहीं है ना? आप पीछे फ्लैशबैक, पीछे जाइए, अपने जीवन के पिछले अनुभवों को तलाशिए। बहुत सारी गलतियां आपने की होगी, बहुत सारे गलत डिसीजन आपने लिए होंगे। हमारे जीवन में बहुत सारे ऐसे मोड़ और ऐसी अवस्थाएं, परिस्थिति आती है कि हमें सलाह की जरूरत होती है। और ये शायद तीस एक से तीन जो पढ़ा, वो to the rebellious children take counsel but not of me. Rebel children जो आ, आ, मुझसे जो सलाह लेते लेकिन मुझसे नहीं। प्यारो, यानी वर्ल्डली सलाह लेना, दुनियावी लोगों के पास जाना। अच्छा बताइए हम क्या करें, हम बहुत कंफ्यूज है। जो परिवार होगा, जो व्यक्ति होगा जिससे आप सलाह मांगते हो, बहुत जरूरी है कि परमेश्वर के साथ उसका संबंध सही हो। परमेश्वर की हजूर में बना रहने वाला इंसान होना बहुत जरूरी है।
एक बार एक परमेश्वर का बेटा आकर कहा कि मैं अपने दोस्तों के साथ बिजनेस करना चाहता हूँ पास्टर साहब, मैं क्या करूँ, मैं कंफ्यूज हूँ, लेकिन मैंने पहले सोचा कि मैं परमेश्वर के दास के पास जाऊंगा, उनसे पूछूंगा, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। जैसे वो हमारे पास आए, मैं, मैंने तुरंत bible हमने खोलकर उनसे बातें की। हमने कहा कि आप परमेश्वर के दास हो, परमेश्वर के बेटे हो, और आप जब bible ये कहती है कि जो अन्य विश्वासी लोग हैं जो मनुष्य के हाथों से बनाई मूर्ति और स्वरूप के आगे झुकते हैं, उनके साथ आप बिजनेस करो वो ठीक नहीं है, आप लॉस में जाओगे। ध्यान से सुनिए। और उन्होंने घर जाकर प्रार्थना के डिसीजन लिया कि मुझे पैसे की बहुत जरूरत है, लेकिन इनके साथ मैं बिजनेस नहीं करूंगा। उन्होंने मना कर दिया कि मैं आपके साथ बिजनेस नहीं कर सकता। थोड़ी ही दिन में पता चला कि बहुत बड़े लॉस में वो गए, जो उनके दोस्त थे वो बिजनेस में। एक परमेश्वर के दास आए और बड़ी खुशी के साथ मुझसे कहा कि जैकविन भाई, इस दिन को आप थोड़ा समय रखना, आप, आपको आना पड़ेगा, हम, मैं, मेरी वाइफ एक नया बिजनेस शुरू कर रहे हैं। मैंने कहा बड़ी अच्छी चीज है, अच्छी बात है, लेकिन क्या बिजनेस? तो कि ये बिजनेस हम करने वाले हैं। अच्छा, अकेले भाभी जी अकेले करेंगे? नहीं, बोले उनकी फ्रेंड है, वो दोनों साथ करेंगे। मैंने तुरंत पूछा क्या वो मसीह है, परमेश्वर के से भय रखने वाली वो लड़की है? उन्होंने कहा नहीं, वो नॉन Christian है। हमने कहा कि प्रभु के दास को कि ये बिजनेस लॉस में जाएगा, बहुत जल्दी ये बिजनेस बंद करना पड़ेगा, ये मत कीजिए आप, आप किसी पर में प्रार्थना कीजिए कि कोई व्यक्ति को प्रभु खड़ा करे जो आ, या तो कोई बहन को प्रभु खड़ा करे जो आपकी वाइफ के साथ मिलकर बिजनेस में आगे बढ़े। उन्होंने नहीं माना। थोड़े दिन बाद जब मिले, मैंने कहा कैसे बिजनेस चल रहा है? उन्होंने कहा बिल्कुल आपने कहा था वैसा ही हुआ, बिजनेस लंबा चला नहीं, हमें शॉप बंद करनी पड़ी। बहुत जरूरी है आप किसकी सलाह लेते हो। हम बात कर रहे हैं हमारे जीवन में एक आदत ढालना, एक आदत बनाना बहुत जरूरी है। वो है कि कोई भी मोड़ पर किसी प्रकार की अगर आ, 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 कोई डिसीजन ले, लेने से पहले हम परमेश्वर के पास जाए, परमेश्वर से सलाह हम मांगे, परमेश्वर से कहे हम क्या करें। प्रभु से कहिए आपके दिमाग में, आपके जहन में जो योजना है, इच्छा है, वो परमेश्वर के आगे आप बताइए। कहिए प्रभु ये करने की इच्छा है मेरी, मैं करने जा रहा हूं, तू क्या कहता है प्रभु, तू मुझसे बात कर। पहले आप खुद परमेश्वर से के पास जाइए। दूसरी चीज, एक आदत, पहली आदत खुद परमेश्वर को जाकर अपने मन में, दिल में, दिमाग में जो भी चल रहा है परमेश्वर के पास ले जाइए।
और इंतजार कीजिए, इंतजार कीजिए। प्रभु अगर कॉन्फिडेंस ना दे, सही आपको पवित्र आत्मा की तरफ से शांति ना मिले, कॉन्फिडेंस ना आए, आपको लगे ना ये सही है, तब तक आप रुकिए, वेट कीजिए, चाहे वो एक दिन हो, एक महीना हो, एक साल हो, आप रुकिए, रुक जाइए। पहला जो मुझे और आपको सीखना है कि परमेश्वर के पास हमारी योजनाओं को ले जाए, हमारे कंफ्यूजन को ले जाए, हम परमेश्वर से पूछे हम क्या करें। दूसरा, परमेश्वर ने जो प्रभु के दास दासियाँ प्रभु ने रखे हैं, चुने हैं, अपॉइंट किए हैं, वो परमेश्वर की तरफ से उनकी सलाह ले हम। परमेश्वर कहते हैं कि that walk down to Egypt, they counsel but not of me. उन्होंने किसी की सलाह ली है, उन्होंने डिसीजन लिया है, लेकिन मुझे पूछे बिना। उन्होंने काउंसलिंग, उन्होंने सलाह ली है, लेकिन मेरी नहीं, किसी और की। प्यारो, यहोशू में बहुत अच्छी चीज लिखी है, यहोशू पुराने नियम में, यहोशू की पुस्तक और नौवा चैप्टर, चैप्टर नाइन, और देखो यहाँ पर क्या लिखा है, चौदहवीं आयत हम पढ़ेंगे, नौ और चौदह लिखा है, तब उन पुरुषों ने यहोवा से बिना सलाह लिए उनके भोजन में से कुछ ग्रहण किया। यहोवा से बिना सलाह लिए उन्होंने भोजन से कुछ लिया। फिर आप परिस्थिति को आगे पढ़ सकते हो। बिना पूछे, हम बिना पूछे हम कई बार डिसीजन लेते हैं, ये बहुत गलत आदत है। अगर आप अपने आप को विश्वासी कहते हैं, अगर आप कहते हो कि मैं बिलीवर हूं, आप कहते हो कि प्रभु यीशु मसीह का मैं चेला हूं, आप कहते हो कि मैं परमेश्वर को प्रेम करता हूं, करती हूं, तो ये बात जानना बहुत जरूरी है कि हम परमेश्वर की सलाह ले, खुद परमेश्वर के पास जाए। दूसरा, परमेश्वर के चुने हुए दासों के पास हम जरूर जाए। देखो, मनुष्य हमेशा इच्छुक रहता है कि अपनी इच्छाओं की तरफ वो झुक जाए, अपनी बुद्धि पर, अपने ज्ञान पर भरोसा वो रखता है कि मैंने जो सोचा है, मैंने जो डिजाइन किया है, प्लान किया है, वो एकदम सही है और एकदम बेस्ट है। लेकिन याद रखना, ये this will end into shame and misery, दुख और शर्म में इसका अंत होगा। अगर आप अपने ज्ञान बुद्धि पर, अपने ज्ञान बुद्धि पर अगर भरोसा रखोगे और दूसरा किसी गलत व्यक्ति की सलाह आप लोगे तो। पहले मैंने एक बार कहा था, एक परिवार आया और कहा कि हम लोग अहमदाबाद से दूसरी जगह शिफ्ट होना चाहते हैं। हमने कहा, पूछा उनसे कि क्या परमेश्वर ने आपको कहा? किसको आपने पूछा? बोले जो पर, जो मेरे दोस्त और दोस्ताना संबंध है जिन परिवार से, उन्होंने कहा यहाँ आ जाओ, यहाँ सस्ता घर भी है और काम भी काफी मिल जाएगा। हमने उनको एक ही बात पूछी, क्या परमेश्वर से पूछा आपने, या जो दोस्ताना संबंध है आपका जिस परिवार से, जो व्यक्तियों से, क्या आप ये मानते हो कि वो बुद्धिमान है? हाँ, हो भी सकते, बहुत ज्ञानी हो सकते हैं। प्यारो, मेरे जीवन में मैंने एक आदत बनाई है, मैं कुछ भी जब मुझे असंभव लगता है, कंफ्यूजिंग लगता है, ऐसे मोड़ पर आकर खड़ा रहता हूं जहां मैं कंफ्यूज हूं, तो मैं दुनियावी लोगों से सलाह नहीं लेता, ना ही ऐसे व्यक्तियों से सलाह लेता हूं जिनका संबंध प्रभु से ठीक ठाक थोड़ा सा bible पढ़ते, थोड़ा bible पढ़ लेते, दुआ करते, ऐसे लोगों से मैं सलाह कभी नहीं लेता। मेरे बहुत ही करीबी ऐसे परिवार लोग हैं, मेरे रिश्तेदार हैं, वो, वो बहुत उसमें ज्ञानी और बुद्धिमान लोग हैं, लेकिन मैं अपनी सलाह के लिए उनके पास कभी नहीं जाता। अगर मुझे जरूरत पड़ती है तो मैं प्रभु के दासों को पूछता हूं कि आपको क्या लगता है ये मैं करूं, आपको क्या लगता है? चाहे वो मुझसे छोटे हो बड़े हो, मैं जब जरूरत पड़ती है मैं उनसे सलाह लेता हूं। आप जब जरूरत पड़ती है किसकी सलाह लेते हो? ज्ञानी बुद्धिमान लोग। और आप ये आशा करते हो खुदावंत परमेश्वर आसमान और सृष्टि का रचयिता उनके द्वारा आपसे बात करेंगे? <laughs> bible में बहुत सारी जगह ऐसे समय नहीं रहा, बहुत सारी ऐसी जगह बातें लिखी गई है कि उन्होंने परमेश्वर के दासों को छोड़कर दूसरों की सलाह ली और वो हार गए, मर गए, उनका राजपाट सब लूट लिया गया, उनकी स्त्रियों को, पत्नियों को गुलाम बनाकर ले जाया गया। बहुत ही खराब अवस्था है उनकी हुई, क्योंकि उन्होंने परमेश्वर के दास, जो परमेश्वर की आत्मा जिन पर थी, उनकी सलाह नहीं ली, ज्ञानी और बुद्धिमान लोगों की सलाह ली। बहुत कुछ मैं आपको पुराने नियम से और नए नियम से बता सकता हूं।
इसलिए परमेश्वर कहते हैं कि तुमने मेरी सलाह नहीं ली है और तुमने गलत लोगों की सलाह ली है, अपनी बुद्धि और ज्ञान पर भरोसा रखा है। तो परमेश्वर ये कहता है, कहते हैं क्या होगा, क्या होगा? इसलिए फिरौन का शरण स्थान तुम्हारी लज्जा और मिस्र की छाया तुम्हारी निंदा का कारण होगा। किस लिए? आपने मेरी सलाह नहीं ली, आप मेरे हजूरी में नहीं आए, मेरे पास नहीं आए, आपने ये बात मुझे नहीं कही, ना आप मुझसे पूछा है, ना मेरे दास दासी जिन पर मेरा आत्मा ठहरा है, मेरे, मेरे आत्मा जिनमें है उनको नहीं पूछा आपने, और खुद अपनी बुद्धि पर और दुनियावी संसारी लोगों से सलाह लेकर आप चले हो। तो परमेश्वर कहते इसलिए फिरौन का शरण स्थान तुम्हारी लज्जा और मिस्र की छाया तुम्हारी निंदा का कारण बनेगा। अपने आप को बुद्धिमान समझते हो? शैतान आपको फुसलाकर, शैतान आपको फुसलाकर गलत दिशा में ले जा सकता है। अगर आप कहते हो मैं बिलीवर हूं, आप कहते हो कि मैं कमिटेड हूं, मैं परमेश्वर को अपना अपना जीवन समर्पित कर चुका हूं, मैं अब परमेश्वर से प्रेम रखता हूं, मैं अब परमेश्वर के मार्गों पर चलता हूं, चलती हूं, अब बस मेरे लिए सब कुछ यीशु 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 ही है। जीना परमेश्वर और मरना भी परमेश्वर, जीना यीशु मरना भी यीशु। याद रखिए, our strength is to still, to sit still. अगर हम ये मानते हैं कि हम परमेश्वर के लोग हैं, दास दासी हैं, तो हमारी स्ट्रेंथ, हमारी ताकत, हमारा बल क्या होना चाहिए? किसमें हमारा बल वो हमेशा कायम रहेगा? तो हम स्थिर बने रहे किस चीज में? तो हम हम्बल डिपेंडेंस, जो अपनी निर्भरता हमेशा परमेश्वर पर रखे और हमेशा हम सबमिशन में रहे, हम अधीन बने रहे परमेश्वर को। आप अब सिर हिला हिलाकर बोलते हो हाँ मैं अधीन हूं, हाँ मैं निर्भर हूं परमेश्वर पर। अगर आप <coughs> क्षमा कीजिए, अगर आप निर्भर हो तो आप परमेश्वर को पूछते हो, आप परमेश्वर के दास दासी के पास जाते हो, आप सलाह मांगते हो। कैसे प्रूव होगा कि आप आपका आपका डिपेंडेंस और सबमिशन वो प्रभु यीशु पर है, यीशु मसीह है।
Are you really dependent upon living God? सचमुच आप परमेश्वर पर आपकी निर्भरता है? क्या उन पर आधार रखते हो? क्या आप really are you submitted yourself to living God? सचमुच आप परमेश्वर अपने आप को सबमिट किया है? तो कैसे प्रूव होगा? आप हर एक चीज में परमेश्वर को जाकर कहेंगे और पूछेंगे। जीवन में एक आदत डाल दीजिए, छोटी सी छोटी बात में आदत डालिए, परमेश्वर से पूछिए। इसको कहते हैं डिपेंडेंस, सबमिशन। बिना मतलब हम बोलते रहते हैं God I love you, I love Jesus, I am servant of God, मैं प्रभु की दासी हूं, मैं प्रभु का दास हूं। कहीं पर प्रूव नहीं हो रहा है। परमेश्वर का धन्यवाद करना तो दो चार ऐसे मुंह में जो अंदर मगअप किया है, बाय हार्ट किया है, याद रखा है, स्तुति करते हैं, धन्यवाद करते हैं। कई Christian लोगों, गुजराती परिवार में Christian लोगों को मैं सुनता, ઉચ્ચ તથા ઉન્નત રાજ્યાસન પર બિરાજમાન અમે તમારી સ્તુતિ કરીએ છીએ અને અમે તમને ધન્યવાદ કહીએ છીએ. અલ્યા ભાઈ, ઉચ્ચ અને ઉન્નત રાજ્યાસન એટલે હું परमेश्वर जो उच्च और उन्नत राज्यासन पर विराजमान है, खड़े हो जाओगे, घुटनों के बल गिर जाओगे, पता तो है नहीं। वो चर्च में सुनते हैं, अपने बुजुर्ग लोगों को सुनते हैं, बस वही बाय हार्ट है। उच्च तथा उन्नत राज्यासन पर विराजमान तारी स्तुति करे चिंतन धन्यवाद। और किस लिए धन्यवाद भाई? मुंह से बोलिए ना, धन्यवाद किस चीज का? स्तुति किस बारे में स्तुति? क्यों स्तुति करते हो? कोई कारण तो होगा स्तुति करने के लिए। धन्यवाद के क्या पर, लेकिन क्या किस लिए धन्यवाद कर रहे हो? क्या किया उसने आपके जीवन में, वो तो बताइए। एक लफ्ज में बस धन्यवाद करते, स्तुति करते हैं। ऐसे बहुत सारे Christian लोग मुझे सुन रहे हैं। बंद कर दिए कुछ बिना मतलब क्या बोलते रहते हो आप? आप बिलीव नहीं करोगे, जब भी कोई ऐसा उच्च तथा उन्नत राज्यासन पर विराजमान परमेश्वर ऐसा शुरुआत करते हैं, मुझे बड़ा बड़ा ऐसा बोरिंग लगता है।
कहाँ से पता नहीं सीख कर ये बोलते रहते हैं। सचमुच कृपया हाथ जोड़ करता हूँ, जितने Christian लोग और जितने लोग ये सब बोलते हैं बंद कर दीजिए। अगर आप बोलना चाहते हो तो स्तुति करूँ છું અને आभार मानू છું, स्तुति करते हो तो किस चीज के लिए स्तुति करते हो भाई? अरे बहन, क्या किस चीज के लिए आप स्तुति कर रहे हो? कारण तो बताइए परमेश्वर को। इस संसार को, इस दुष्ट आत्माओं को, इस पूरे डेमोनिक वर्ल्ड को जानने दीजिए। आप स्तुति क्यों कर, स्तुति करूँ છું धन्यवाद कर, स्तुति किस चीज के लिए, धन्यवाद किस चीज के लिए, कारण तो बताइए। कोई स्तुति का कोई कारण नहीं बोलते रहते, स्तुति करूँ છું धन्यवाद करूँ છું। कुछ प्रभु ने किया है, कुछ किया है तो बोलिए ना, मुंह से निकालिए। आपको चंगा की इसलिए मैं धन्यवाद करता हूँ, खाना देते हो धन्यवाद करता हूँ, तेरी सहायता के लिए धन्यवाद करता हूँ, तेरी कलीसिया के लिए धन्यवाद, तूने ऐसी कलीसिया व्यवस्था दी है, प्रभु के दास दासियां दी है, जहां जाकर हम ते, तेरी इच्छाओं को जान सकते हैं। आज से बंद कर दीजिए। तारी स्तुति करूँ છું તને ધન્યવાદ આપું છું। कारण बताइए, कारण। कृपया जब भी आप मुझसे मिले या मैं आपसे मिलूं तो ये शब्द ना दोहराइए। मुझे मुझे बड़ा बोरिंग लगता है और बिल्कुल मैं मेरा दिल दुखी दुखी हो जाता है। ऐसे Christian लोगों को मैं क्यों मिला प्रभु, जो सिर्फ वो ऐसे ही मगअप किया, बाय हार्ट किया, ऐसे दिमाग में घुसी हुई बातें सब बोलते रहते, स्तुति करो, धन्यवाद और पुण्य। कारण बताइए प्यारो। चलिए, मैं तो ऐसे याद आ जाता है, गुस्सा आ जाता है, फिर मार्ग भटक जाता हूँ। अब मेरे मार्गों पर हम बात, इसलिए मेरी सलाह आपने नहीं मांगी और सलाह लेने गए तो मेरे दास दासी नहीं, कोई और दुनियावी लोगों की सलाह लेने गए। इसीलिए फिरौन का शरण स्थान तुम्हारी लज्जा और मिस्र की छाया तुम्हारी निंदा का कारण होगा। अगर हम परमेश्वर को प्रेम करते हैं, अगर हमने अपना सचमुच जीवन प्रभु को दिया है, अगर यीशु ही हमारा जीवन है, जीना यीशु और मरना यीशु है, तो फिर हमारी ताकत किस में होनी चाहिए? हमारी ताकत अगर हम उसमें है जब हम परमेश्वर पर डिपेंडेंट रहे, उनके पर निर्भर रहे और संपूर्ण हम अधीन रहे, सबमिशन हमारा पूरी तरह से उनकी और उनकी इच्छाओं पर है, तो हम सचमुच हम उसके साथ संबंध में मजबूत रहेंगे।
उत्पत्ति बारह में लिखा है कि अब्राहम को परमेश्वर ने बुलाया, चुना और कहा, तू मैं जो कहता है वहाँ जा। अब्राहम निकला, फिर रास्ते में देखा कि फेमाइन यानी अकाल पड़ा, तो अब्राहम ने क्या सोचा, चलो इजिप्ट चलते हैं, मिस्र की ओर चलते हैं। क्या हुआ? झूठ बोलना पड़ा। राजा ने, राजा के द्वारा उसका इंसल्ट हुआ, शेम और इंसल्ट उसने देखा। परमेश्वर का दास ने इसलिए राजा का इंसल्ट सहना पड़ा क्योंकि उसने खुद चुना के मिस्र की ओर चले। जब संकट आया तब आप संकट के समय चौराहे पर जब ऐसे मोड़ पर आकर खड़े रहते हो, अगर अपनी बुद्धि से आपने डिसीजन लिया, अगर दुनियावी संसारी लोगों के ज्ञान बुद्धि पर आधार रखते हो, अगर आपने गलत व्यक्ति, व्यक्ति से सलाह लिया, याद रखना परमेश्वर कहते वो लज्जा और वो निंदा का कारण ठहरेगा। जो यशायाह तीस में अगर हमने पढ़ा, अगर आपका ध्यान उधर गया तो परमेश्वर क्या कहते हैं, वो योजना तो करते हैं लेकिन परंतु मेरी ओर से नहीं, मुझसे बिन पूछे मिस्र को जाते हैं, <coughs> मेरी सलाह नहीं मांगते, मुझे पूछे बिना योजनाएँ करते हैं। तो उस समय क्या परमेश्वर का कहने का मतलब क्या था? परमेश्वर, परमेश्वर अपने दासों के द्वारा अपने लोगों को सलाह देते थे। God speaks through his servants. देखो, ग-, आ, पुराने नियम में गिनती, पु-, गिनती पुस्तक, गणना, नंबर्स, अगर आप सत्ताईसवां चैप्टर, गिनती सत्ताईस, गणना सत्ताईस, उसमें अगर आप हम्म, अ, गिनती सत्ताईस और अठारह से, अठारह से मैं पढ़ता हूँ आपके लिए आगे, फ्रॉम वर्स एटीन से आगे। यहोवा ने मूसा से कहा, तू नून के पुत्र यहोशू को लेकर उस पर हाथ रख। ध्यान देना, ध्यान देना।
उस पर हाथ रख, वह ऐसा पुरुष है जिसमें मेरा आत्मा बसा है। फिर से आपके लिए मैं कहता हूं, वह ऐसा पुरुष है जिसमें मेरा आत्मा बसा है, और उसको एलियाजर याजक के और सारी मंडली के सामने खड़ा करके उन, उनके सामने उसे आज्ञा दे और अपनी महिमा में से कुछ उसे दे, जिससे इस्राएलियों की सारी मंडली उसकी माना करे। और वह एलियाजर याजक के सामने खड़ा हुआ करे और एलियाजर उसके लिए यहोवा से उरीम की आज्ञा पूछा करे, और वह इस्राएल की सारी मंडली समेत उसको उसके कहने से जाया करे और उसी के कहने से लौट भी आया करे। ऐसा मेरा दास जिसमें मेरी आत्मा रहती है, उसको पूछा करे, उसको पूछ कर जाया करे, उसको पूछ कर आया करे। परमेश्वर के दास दासी जिनमें प्रभु की आत्मा है, कभी सलाह लेते हो? कभी सलाह लेते हो क्या? जो दुनियावी संसारी जो आपके अच्छे रिश्तेदार है, ज्ञानी लोग है, उसकी सलाह लेने जाते हो? किस पर आधार रखते हो? मैं फिर से आपसे कहना तक कहना चाहता हूं, आत्मीय, आपके आत्मिक जीवन में बहुत सारे छेद है। मैंने कहा धन्यवाद करना सीखे, एक आदत सी बना ले कि समय समय पर उस धन्यवाद के योग्य उसका धन्यवाद कीजिए। उसके उपकारों को भूल ना जाए, उसके उपकारों को याद कीजिए और लोगों को बताइए। प्रार्थना में उसके उपकारों को याद करके उसका धन्यवाद कीजिए, उसके बड़े नाम को ऊंचा उठाकर पवित्र मानकर जानकर आप उसको धन्यवाद करें प्यारो। और वैसे ही और एक आदत आप अपने अंदर डाल दीजिए, परमेश्वर के पास जाकर आप उससे सलाह मांगिए। परमेश्वर के दास दासी जो जिनमें प्रभु की आत्मा रहती है उसके पास जाकर सलाह मांगिए। द लॉर्ड सेड, परमेश्वर ने कहा, a man in whom is the spirit, my spirit, मेरा आत्मा जिस पर रहता है, जिसमें बसता है, ऐसा पुरुष जिसमें मेरा आत्मा रहता है। देखो bible में लिखा है, पहला शमूएल, जल्दी हम पढ़ना चाहते हैं, पहला शमूएल और तेईसवां चैप्टर खोलिए जल्दी। और नौ से देखिए, नौ से तेरह उसमें, तब दाऊद ने जान लिया कि साउल मेरी हानि की युक्ति कर रहा है, इसलिए उसने एब्यातार याजक से, से कहा, एपोद को निकल ले आ। तब दाऊद ने कहा, हे इस्राएल के परमेश्वर यहोवा, तेरे दास ने निश्चय सुना है कि साउल मेरे कारण किला नगर नष्ट करने को आना चाहता है। क्या किला के लोग मुझे उसके वश में कर देंगे? क्या जैसे तेरे दास ने सुना है वैसे ही साउल जाएगा? के परमेश्वर यहोवा अपने दास को यह बता। यहोवा ने कहा, हाँ वह आएगा। फिर दाऊद ने पूछा, क्या किला के लोग मुझे और मेरे जनों को साउल के वश में कर देंगे? यहोवा ने कहा, हाँ वे कर देंगे। तब दाऊद और उसके जन जो कोई सो थे किला से निकल गए। प्यारो, दाऊद ने पूछा, क्या <clears throat> साउल आएगा? परमेश्वर ने कहा आएगा। दाऊद ने पूछा, क्या मुझे <clears throat> क्या किला के लोग मुझे और मेरे जनों को साउल के वश में कर देंगे? यहोवा ने कहा, हाँ वे कर देंगे। साउल सॉरी दाऊद जो परमेश्वर पर आधारित निर्भर था और दाऊद जो सबमिशन में था, टोटली फुल्ली सबमिशन में, उसने यहोवा से कहा, प्रभु मैंने सुना है कि वो आने वाला है, दुश्मन मेरा आएगा। परमेश्वर आएगा। क्या किला के लोग मुझे और मेरे जन को उसको सौंप देंगे? हाँ वैसे ही होगा। मांगो तो मिलेगा, मांगते नहीं इससे तुम्हें मिलता नहीं है। सलाह मांगी परमेश्वर से, <clears throat> परमेश्वर आपसे बात करता है अपने वचनों के द्वारा, पवित्र शास्त्र के द्वारा वो आपको बताएगा सही रास्ता क्या, सही रास्ता नहीं। अगर फिर भी जरूरत पड़ती है, प्रभु के दास दासी जिन पर सचमुच परमेश्वर का आत्मा रहता है, जो परमेश्वर के साथ गहरे संबंध में, ऐसे दास दासी की बात मैं करता हूं, जो सिर्फ पुलपिट ठोक ठोक कर पछाड़ पछाड़ कर चिल्लाते, वो दास दासी की बात मैं नहीं करता। उन दास दासी जिन पर परमेश्वर का आत्मा रहता है, ऐसे लोगों की सलाह माने, सलाह ले। और लेना और मानना दोनों अलग अलग है। मांगते तो बहुत कोई है, लेकिन मानते नहीं है, तो अभी प्रॉब्लम। परमेश्वर कहते हैं इसीलिए तुम्हारी लज्जा और मिस्र की छाया तुम्हारी निंदा का कारण बनेगा। तुम जो डिसीजन लेते हो, मांगते नहीं और मानते नहीं हो, लज्जा का कारण बनेगा। मैं दो बात याद आपके सामने लाना चाहता हूं। एक परिवार जो अभी गुजरात में आए, पहले वो तमिलनाडु में रहते थे, नॉन क्रिश्चियन, लेकिन प्रभु यीशु की पहचान होने के बाद वो प्रभु यीशु के बड़े चाहक बने, प्रभु यीशु के पीछे चलने वाले लोग बने। अभी तो विश्वास करने की शुरुआत थी, आप, आप समझिए, मैं समझाना चाहता हूँ, एकदम सही एग्जाम्पल एक दो देना चाहता हूँ, फिर पांच मिनट में खत्म करूंगा। तो उन्होंने रात को मुझे फोन करके पूछा कि भाई साहब, आ, मैं गुजरात आने की इच्छा करता हूँ मेरे परिवार के साथ, लेकिन कंफ्यूज हूँ क्या करूँ, यहाँ ब-, इतनी बड़ी फैक्ट्री वैसे बंद हो चुकी है और बहुत सारे प्रश्न है, मम्मी पापा यूएसए में है, लेकिन क्या करूँ मेरे परिवार के साथ, मैं गुजरात आ जाऊँ, यहाँ रहूँ, बहुत कंफ्यूज हूँ। जब बात कर रहे थे प्रार्थना की, तुरंत हमने पूछा कि अगर आप ट्रेन की टिकट लो तो कब मिलेगी? उन्होंने कहा भाई साहब आज, आज रात को ही मिल सकती है टिकट कंफर्म। हमने कहा आपकी वाइफ की तबीयत ठीक नहीं है, दो बच्चे हैं, टिकट कंफर्म मिल जाएगी? बोला हाँ। हमने पता है आपको रात को कहा अब भी निकल जाओ, जितने कपड़े आप ले सकते हो लेकर निकल जाओ अभी के अभी, वो, वो शहर छोड़ दो तमिलनाडु के। पता है क्या हुआ? उन्हें बिल्कुल ऐसा ही किया जैसे प्रभु के दासों ने कहा। उन्होंने तुरंत उस रात को लेट नाइट ट्रेन पकड़ी। अभी रास्ते में ही थे, उनका कजिन का फोन उस शहर से आए, भाई साहब धन्यवाद, आप निकलने के बाद पुलिस अरेस्ट करने आई थी आप, आपको, किसी ने आपके विरुद्ध गलत इंफॉर्मेशन देकर गलत पुलिस केस कर दिए है आप पर। सोचो अगर उनकी वाइफ तो मेंटली इतनी स्टेबल नहीं थी, छोटे दो बच्चे, भाई साहब जेल में जाता क्या होता। किसी ने गलत इंफॉर्मेशन दी, पुलिस अरेस्ट करने आई थी। उन्होंने थोड़ा भी 24 घंटा इंतजार नहीं किया, क्योंकि प्रभु के दासों ने कहा अब भी निकल जाओ, निकल गए, बच गए। एक परिवार था जिनके दामाद जमाई वो बीमार थे और उनके घर उन्होंने सेवकाई के लिए बुलाया था। उस परिवार से मेरे भाई का फोन आया कि जैकविन भाई उनकी सेवा तो करते हैं लेकिन दिन भर दिन उनकी तबीयत बिगड़ती जा रही है। हमने कहा अभी अभी एम्बुलेंस बुलाओ, 108 बुलाओ और अभी के अभी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में उनको ले जाओ। दुआ करके जैसे ही प्रभु ने हमारी अगुवाई की, हमने कहा अभी इसी वक्त देरी नहीं करना, रात मत होने देना। और फिर से हमने पूछा हमने क्या बताया आपको? उन्होंने कहा अभी हॉस्पिटल, वो भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ले जाओ और तुरंत ही उनको एडमिट करवा देना। पता है क्या हुआ? वो हॉस्पिटल के एडमिट किया, थोड़ी घंटों में वो भाई साहब एक्सपायर हो गए। वो भाई साहब के परिवार ने इन पर खून का आरोप कर आरोप लगाने की कोशिश की, लेकिन हमने कहा था एडमिट करते ही वो हॉस्पिटल की बुक या तो जो भी है आपके हाथ में ले लेना कि एडमिट हो चुके हैं। डॉक्टर ने लिख कर दिया था इतने बजे एडमिट हुए और वो शारीरिक कुछ बीमारियों की वजह से एक्सपायर हो गए। अगर ये एडमिट नहीं करते और घर में एक्सपायर हो जाते, ये घर पूरा जेल में जाता। जैसे उन्होंने कंफ्यूज थे, उन्होंने प्रभु के दासों को फोन किया और प्रार्थना की। प्रभु के दासों ने कहा अभी उठो, फोन करो 108 को, सीधे हॉस्पिटल ले जाओ और गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ले जाना, एडमिट करवा देना और, और डॉक्टर जो पर्ची या तो जो किताब देते हैं हॉस्पिटल की वो ले लेना अपने हाथ में। अद्भुत बचा हुआ, अद्भुत बचा हुआ। प्रभु के एक परिवार है जो विदेश, वो परिवार की बहन विदेश जाना चाहती थी, पता नहीं कैसे मेरे घर आए एयरपोर्ट जाने से पहले। वो जाना चाहते थे, वो सलाह नहीं ली उन्होंने, लेकिन एयरपोर्ट जाने से, प्लेन में बैठने से पहले सलाह ली, यानी प्रार्थना करवाई, सलाह नहीं ली थी। लेकिन अंदर से मुझे प्रभु की आत्मा एक अशांति दे रही थी। मैंने प्रार्थना की, प्रभु अगर तेरी योजना से बाहर, तेरे योजना के विरुद्ध ये जा रहे पर इनको एयरपोर्ट से वापस ले जाकर। <laughs> आप बिलीव कर नहीं करोगे, वो एयरपोर्ट से घर वापस गए। पता है क्या हुआ? थोड़े दिन में वापस ट्राई किया, प्रभु के दास को प्रार्थना कुछ नहीं, सीधे एयरपोर्ट के प्लेन में बैठकर भागे कि प्रभु का दास फिर प्रार्थना करेगा, फिर नेगेटिव बोलेगा, फिर कहेगा मत जाओ। अरे प्रभु का दास के हम तो जाना कमाना चाहते, बिल्कुल एकदम विदेश पहुंच गए। क्या हुआ?
उनका परिवार जो सफर हुआ मैं जानता हूं। भिखारियों की तरह बेचारे इधर उधर पैसा मांगते थे वो बहन को वापस बुलाने के लिए, लाखों का घाटा हुआ। अरे भाई, अपने जीवन के अनुभव से कुछ तो सीखो। अरे आपके जीवन में जो पीछे पीछे सारी घटनाएं हुई मत भूलो। प्रभु के परमेश्वर से पूछा आपने, परमेश्वर की सलाह ली, पहला कारण, पहला प्रश्न। दूसरा, परमेश्वर की आत्मा जिन पर रहती है उनसे सलाह ली। <coughs> चलो भाई सलाह ले ली, पता नहीं कैसे प्रभु के दास घर, घर पहुंच गए। प्रभु का दास दुआ करता है, अरे घर एयरपोर्ट से कोई वापिस जाता है, प्रभु के दास ने कहा प्रभु गलत है तो घर ले जाए। अरे ये साइन काफी है, इट्स इनफ। फिर भी प्रभु के दास के द्वारा प्रभु ने जो काम किया उसके विरुद्ध सीधे फ्लाई किया, विदेश चले गए। आपका परिवार कितना सफर हुआ मैं गवाह हूं, मैं गवाह हूं। आपको, आपको शर्म आना चाहिए अपने परिवार, आपके छोटे छोटे बच्चे इधर उधर पैसे के लिए भटकते थे, रोते थे फोन पर प्रभु के दास के आगे। मैं आप सभी से ये कहता हूं, आपके, आपने गलत सलाह ली, गलत प्रभु से पूछा नहीं, प्रभु के दास दासी को पूछा नहीं, गलत डिसीजन लिया। परमेश्वर कहते हैं इसलिए फिरौन का शरण स्थान तुम्हारी लज्जा और मिस्र की छाया तुम्हारी निंदा का कारण होगा। आदत डालिए, आदत, आदत, आत्मिकता की बातें मत करे। एक घंटा दो घंटा दुआ करते हो, अरे भाई अच्छी बात है, लेकिन आपके अपने जीवन में आदत डालिए, धन्यवाद करने की आदत और कई अच्छी अच्छी आदत है। एक और परमेश्वर की सलाह मांगे, परमेश्वर के दासों के पास जाकर, ऐसे दास दासी जो परमेश्वर की आत्मा से भरपूर है, मेरे सामने बैठकर मुझे देखते हो, मैं आपसे प्रश्न करना चाहता हूं, आपकी खराब अवस्था में प्रभु के दास दासियों जिन्होंने पता है, पता है बड़ा रिस्क लेकर दुष्ट आत्माएं और शैतान अंधकार की ताकतों के सामने परमेश्वर के दास दासियों ने एक बड़ा युद्ध खेला था। भूल गए, भूल गए। शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को। और आप ऐसे दास दासी जिनके द्वारा प्रभु ने बड़े काम किए, पहचान नहीं पाए सही प्रभु के दास दासियां, पहचान नहीं पाए आप।
प्रभु के दास ने कहा, मेरे कहने से बारिश गिरेगी, अकाल आएगा, मेरे कहने से बारिश रुकेगी और आएगी। और राजा कहता है, कहाँ है वो जो जो जिसके कारण मेरे राज्य पर बड़ी तकलीफ आई है? ढूंढो उसको, मार डालो उसको। प्रभु के दास दासी, अगर आपसे कुछ कठोर शब्द में, कुछ हार्ड वर्ड में कुछ कहते अच्छा नहीं लगता? अच्छा नहीं लगता? आप ऐसे लोग हो जो बिल्कुल फिरौन की शरण स्थान ढूंढते रहते हो और याद रखना मिस्र की छाया ढूंढते रहते हो। प्रभु के दास के शब्द याद रखना, रिकॉर्ड कर देना और प्रभु के दास दासी को पूछे बिना और प्रभु से पूछे बिना आप जब फिरौन की शरण स्थान लेते हो और मिस्र की छाया ढूंढते हो तो ये निंदा का कारण ठहरेगा, लज्जा का कारण ठहरेगा ठहरेगा। न, नहीं पहचान पाए प्रभु के दास दासियों को। अरे भाई, जब दुष्ट आत्माएँ आपके शरीर में, घर में इर्द गिर्द काम कर रही थी, तब यही प्रभु के दास दासियों ने वो हिम्मत परमेश्वर की आत्मा में वो सामर्थ्य पाकर एक बड़ा युद्ध खेला। नहीं समझ पाए किसके अंदर प्रभु की आत्मा है। ये लज्जा का कारण है आपके लिए। लज्जित होना चाहिए आपको, शर्म मानी चाहिए। अभी भी प्रभु के दास दासी को नहीं पहचानते। दुख में कौन खड़ा रहा, किसने युद्ध खेला, किस पर प्रभु की आत्मा है वो नहीं ढूंढ पाए आप। दाऊद ने पूछा, क्या सचमुच वो राजा मेरा दुश्मन आने वाला है? यहोवा ने कहा, यस, बिल्कुल आएगा। क्या ये ये लोग जहाँ मैं और मेरा परिवार है उसको समर्पित कर देंगे, हमें सौंप देंगे? हाँ, बिल्कुल वैसा ही होगा। सलाह मांगी, फिर सलाह के अनुसार चले। आपके घर में देखिए कोई उठकर चला गया किचन में इधर उधर काम करने के लिए, क्यों? प्रभु के दास की बात उनको चुभती है। बुलाओ उनको, बुलाओ उनको, पूछो। प्रभु का दास पूछता है, भूल गए वो दिन, भूल गए वो दिन जब रो रहे थे? यिर्मयाह में साफ लिखा है, यिर्मयाह 21 में, हमारे लिए यहोवा से पूछ, क्योंकि बेबीलोन का राजा नबूकदनेस्सर हमारे विरुद्ध युद्ध कर रहा है। कदाचित यहोवा हम से अपने सब आश्चर्य कर्मों के अनुसार ऐसा व्यवहार करे कि वह हमारे पास से चला जाए। पूछा गया तो यहोवा ने आठ और नौ, इस प्रजा के लोगों से कह कि यहोवा कहता है कि देखो मैं तुम्हारे सामने जीवन का मार्ग और मृत्यु का मार्ग भी बताता हूँ। जो कोई इस नगर में रहे वह तलवार महँगी और मरीस और मरीज से मरेगा, परंतु जो कोई निकलकर उन कसदियों के पास जो तुमको घेर रहे हैं भाग जाए वह जीवित रहेगा। जब पूछा गया तो परमेश्वर ने कहा अब मैं सही रास्ता आपको बताता हूँ। यिर्मयाह बयालीस में साफ लिखा है, but you have not obeyed voice of your Lord God, so you will see the consequences. परमेश्वर के दास दासियों के द्वारा, वचनों के द्वारा किसी भी रीति परमेश्वर ने आपसे बात की है, सलाह दी है, लेकिन आपने उनकी बातों को नहीं माना, अधीन नहीं हुए उस वाचा के अनुसार, बातों काउंसलिंग के अनुसार, you will see the consequences. उसके दुष्ट प्रभाव, दुष्परिणाम आप देखोगे। प्यारो, मेरा समय पूरा हो चुका है, मेरी घड़ी मुझे बता रही है। प्यारो, आदत डाल दीजिए, bible पढ़िए, bible से प्रभु आपसे बात करेगा। परमेश्वर की आत्मा जिन प्रभु के दास दासियों में हमेशा रहती है, उनकी सलाह लीजिए। दुनियावी ज्ञान बुद्धि, आप, आपका संबंध जिनसे है अच्छे है, वैसे बुद्धिमान लोगों से सलाह मत लीजिए। परमेश्वर वचनों के द्वारा बात करते हैं और परमेश्वर अपने दास दासियों के द्वारा, अभिषेक दास दासियों के द्वारा बात करते हैं। मैंने देखा है सौ में से एक व्यक्ति या एक, एक परिवार ऐसा देखा है, मैं सालों से देखता हूँ, ऐसा हमेशा हर जगह बना रहता है। अगर किसी व्यक्ति को, परिवार को अगर आप सही बात उनको बता दो, उनको गलत लगेगी, तुरंत दूसरे चर्च में जाएँगे।
आप कैसे लोग हो? आप क्या क्या बताओ आपके विषय में? अगर आप ऐसे लोग हो, आपको परमेश्वर के दास दासी की बातें गलत लगती है, गलत है तो भाई गलत ही बोलेंगे। हुँ? गलत कर रहे हो तो आज तो आपको बहुत, जितने लोग गलत है बहुत चुभा होगा मेरी बात है। मैं एक दो व्यक्ति को जानता हूँ, मैं जब उनकी पीठ के पीछे होता हूँ बहुत हंस <laughs> ताली ताली बजा बजा कर बातें करते दूसरे से। जैसा प्रभु का दास उनके सामने आता है तुरंत मुंह छोटा हो जाता है। हंसना तो जैसे पीढ़ियों में कोई हंसे ना ऐसा मुंह हो जाता है। क्यों? प्रभु का दास दासी है तो खुश होना चाहिए। यही है व्यक्ति, यही है प्रभु के दासों में से एक जो हमारे युद्ध के समय हमारे पास खड़ा रहा, हमारे दुखों में उसने हमेशा सहायता की है। खुश होना चाहिए। थोड़ा कुछ गलत बोल दिया, बस काम पूरा, सब भूल गए। कैसे लोग हो आप? चलो छोड़ो, आप प्रभु के दास दासी के साथ जो व्यवहार करो कोई बात नहीं, हमारा फर्ज बनता है, हम तो जब भी आप दुख में दौड़ कर आओगे हम तो खड़े रहेंगे और जरूर युद्ध में हम उसी ताकत और उसी पवित्र आत्मा की सामर्थ्य में हम आपके साथ लड़ाई में कूदेंगे। आपने क्या हमसे व्यवहार किया हम नहीं याद रखेंगे। अपनी बुद्धि पर आधार ना रखें, संसारी ज्ञान बुद्धि से भरे हुए लोगों की सलाह कभी ना ले। प्रभु की आत्मा जिन पर रहती है, जिनमें बसती है, उनकी सलाह ले। और सिर्फ लेना नहीं है सलाह, मानना भी है। वरना ऐसा होगा जो डिसीजन आप लोगे जीवन में, जिसमें prarmeshwar ki eccha आपने कभी नहीं देखी, ना ढूंढने की कोशिश की, ना कभी दुआ किए, ना परमेश्वर के दास दासी जिनमें प्रभु की आत्मा रहती है उनकी सलाह आपने नहीं ली है, तो वैसे डिसीजन, ऐसे जो चुनाव आपने चुने हैं, जो आप, आप, आप सिलेक्शन करते हो, जो डिसीजन आप लेते हो, परमेश्वर के वचन ये कहती है लज्जा और निंदा का कारण बनेगे। वो डिसीजन, वो सिलेक्शन निंदा का और लज्जा का कारण बनेगा। सुन लिया? आइए दुआ करते हैं, आंखें बंद करिए। <coughs> सारे लोगों से विनती है, आप आंखें बंद कीजिए। अगर प्रभु के दास दासी की कोई बात, मेरी कोई बात आपको गलत लगी है, गलत मत मानिए प्यारो। मैं प्रभु का दास हूं, मैं खुद सीखता हूं और सिखाता हूं, मैं खुद एक मनुष्य हूं, लेकिन जब प्रभु के विषय में, प्रभु की इच्छाओं के विषय में जब बोलना होता है, मैं और प्रभु के दास दासियां जो सही है वही हम सिखाते हैं। आपको गलत लगे इसलिए नहीं, लेकिन गलत राह से निकलकर सही राह पर आने के लिए हम सलाह देते हैं, हम सिखाते हैं। आपने कभी महसूस नहीं किया होगा कि हमने आपके दुर्व्यवहार को याद रखा है। आपने कभी महसूस नहीं किया होगा कि हमने आपको साथ नहीं दिया है। हाँ, आप कभी अनुभव नहीं किया होगा कि आपकी कठिन समय में हम आपसे दूर रहे हैं। आप याद कीजिए, याद कीजिए, आपके कठिन समय में, दुख में, बीमारियों में प्रभु के दास दासी आपके घुटनों के बल रहे, उपवास के साथ रहे, प्रार्थना में निरंतर रहे। आपको भी पता नहीं होगा आपके, आपके परिवार के लिए, आपके लिए प्रभु के दास दासियों ने हमने कितनी दुआएं की है। आपको पता भी नहीं होगा कि उपवास के साथ हम आपके लिए, आपकी पर-, परिवार की अवस्था के लिए हम निरंतर प्रार्थना करते रहते हैं। आपने कभी देखा नहीं, महसूस नहीं किया होगा प्यारो, आपको पता भी नहीं होगा कि आपकी युद्ध के लिए हमने कितनी कितनी संकट हमने झेले हैं, क्या क्या हमने किया है। कई बार तो हमारे जेब में पैसा नहीं होता है, फिर भी आपको बचाने के लिए जो भी हमसे हो पड़ता है हम करते हैं। हम आपसे प्रेम करते हैं, हम आपको चाहते हैं क्योंकि आप परमेश्वर को चाहते हो। आपको गलत लगने के लिए हम नहीं कहते हैं, आपको सही सिखाने के लिए हम आपसे कहते हैं। पश्चाताप करें अगर आपने परमेश्वर की सहायता नहीं मांगी है प्यारो। आप माफी मांगिए कि प्रभु हमने तेरी, तेरी योजना ढूंढने की कोशिश नहीं की, अपनी बुद्धि पर, लोगों की बुद्धि और ज्ञान पर हमने भरोसा किया, हमें क्षमा करो। परमेश्वर का वचन कहते हैं वो मिस्र की ओर चल बसे हैं, लेकिन मेरी सलाह नहीं मांगी, लेकिन किसी और की सलाह मांगी है। अगर गलत व्यक्ति की सलाह मांगी, क्षमा करें। आप प्रार्थना कर सकते हो, प्रभु जहां पर भी मैंने, मेरे परिवार के लोगों ने ऐसे लोगों की सलाह मा-, मानी, मांगी है जी, जो प्रभु तेरी ओर से नहीं, हमें क्षमा करे।
तेरी सलाह हम नहीं मांगने वाले लोग बने, हमें क्षमा करे प्रभु। तेरे दास दासी ने अगर कुछ कठिन शब्द में हमसे, कठोर शब्द में हमसे बात की, हमें गलत लगा, प्रभु हमें क्षमा कर। तेरे दास दासी तेरी ओर से जिनमें तेरी आत्मा बसती है, मुझे क्षमा कर प्रभु। आइए मैं दुआ करवाता हूँ खास इस विषय को लेकर। कृपया आप मेरे पीछे अगर आप चाहो तो दुआ दोहरा दोहरा सकते हो, रिपीट कर सकते हो। आप चाहो तो ही ये प्रार्थना करना, मैं कहता हूं इसलिए नहीं। अगर आप पश्चाताप करना चाहते हो और चाहते हो कि आप में, आपके अंदर एक आदर्श से बन जाए, तो आप मेरे पीछे प्रार्थना दोहराना। जब मैं अपना नाम लेता हूं, कृपया आप अपना नाम लीजिए, अपना नाम बोलिए, विश्वास के साथ मेरे पीछे दुआ कीजिएगा। खुदावंद परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह के नाम में मैं आपके सन्मुख आता हूं। मैं जैक्विन स्वीकार करता हूं और कबूल करता हूं, मैंने और मेरे परिवार के लोगों ने, मेरे पूर्वजों ने भी तेरे विरुद्ध और स्वर्ग के विरुद्ध बहुत सारे अपराध किए हैं, तेरी आज्ञाओं को तोड़ा है, तेरे उपकारों को भूल जाने वाले लोग हम हैं, तुझे धन्यवाद न कर, तेरा धन्यवाद न करने वाले लोग हैं हम। मैं जैक्विन सारे आज्ञा भंग के लिए और गलत ऐसी बातों के लिए मैं पश्चाताप करता हूं। मैं विनती करता हूं प्रभु यीशु, तेरे लहू से और तेरे पवित्र और सामर्थ्य और नाम में मेरे और हम सबके सारे अपराध क्षमा करे। मैं विनती करता हूं, मुझे क्षमा करे, मेरा स्वीकार करे। मेरा जीवन मैं जैक्विन तेरे चरणों में समर्पित करता हूं। प्रभु यीशु, आपको मेरे जीवन में आने का निमंत्रण देता हूं। मेरे जीवन में आइए और आपकी सारी इच्छाएं मेरे जीवन में, मेरे जीवन के द्वारा पूरी कीजिए।
आज मैं जैकविन विनती करता हूं, पिता परमेश्वर पवित्र आत्मा की सहायता मांगता हूं। हर एक चीजों के लिए, हर एक डिसीजन के लिए, हर एक पड़ाव पर, हर एक चुनाव के लिए हमेशा मेरे अंदर एक आदत मैं बनाना चाहता हूं। मैं आपके पास आऊं, आपकी सलाह को मांगू, आपके दास दासियों के पास जिनमें आपकी आत्माएं रहती है, जिनके ऊपर आपकी आत्माएं रहती है, ऐसे दास दासियों के पास आपकी इच्छाओं को जानने के लिए मैं जाऊं, उनसे सलाह मशवरा करूं, उनकी सलाह मांगू, उनकी एडवाइस लो। ऐसी आदत मुझ में बनने, बनाने के लिए पवित्र आत्मा मैं आपकी सहायता मांगता हूं। प्लीज मेरी मदद करें। यीशु मसीह मेरे सारे गलत चुनाव, गलत डिसीजन, गलत सिलेक्शन आप रोक दीजिए और सही चुनाव करने, सही सिलेक्शन करने पवित्र आत्मा की सहायता मैं मांगता हूं। फिर से और एक बार मेरे सारे अपराध, मेरे सारे परिवार के लोगों के सारे अपराधों के लिए और खासकर इस आदत न होने के कारण, और जब भी प्रभु तेरी सलाह मुझे मिली लेकिन मैं अगर वो नहीं माना है, स्वीकार नहीं किया है, तो मैं क्षमा मांगता हूं। मेरा जीवन मैं आपको समर्पित करता हूं, यीशु मसीह के नाम से मांगता हूं, सुने और कबूल करे पिता, आमीन। आंखें बंद रखिए प्यारों, मैं आपके लिए प्रार्थना करता हूं। आपकी आंखों में अगर आपकी आंखों की रोशनी कमजोर हो गई है, अगर राइट, राइट साइड की आंख कमजोर है, अगर लेफ्ट साइड की आंख कमजोर है, अगर दोनों आंख कमजोर है, दोनों हाथ अपने आंख पर रखिए। अगर राइट साइड तो राइट साइड की आंख पर हाथ रखिए। अगर आपके सीने में, आपके हार्ट में, या तो, अ, हार्ट जहां पर है वहां कहीं भी अगर आपको दर्द होता है, अगर किडनी में पथरी है तो वहां पर अपना हाथ रखिए। अगर आपका पेट की तकलीफ है, पेट पर हाथ रखिए। घुटनों में तकलीफ है, घुटनों पर हाथ रखिए। कान में कम सुनाई देता है तो कान पर हाथ रखिए।
प्यारो, अगर आपको आ, कहीं भी शरीर में कोई भी तकलीफ हो, चाहे कैंसर हो, चाहे आर्थराइटिस हो, चाहे चिकनगुनिया हो, चाहे आपको कोविड नाइन्टीन यानी कोरोना वायरस की असर हो, आप अपने पर हाथ रखिए। मैं आपके लिए दुआ करता हूं और इसी वक्त प्रभु आपको छू। मैं दुआ करता हूं इसलिए नहीं, वो बहुत प्यारा परमेश्वर है, वो हमसे प्रेम रखता है और वो मनुष्य मनुष्य की करीब कभी शर्म नहीं भरता, लेकिन वो अपने प्रेम और दया से हमसे व्यवहार करता है। मेरी दुआ से कुछ नहीं हो सकता प्यारो। अपना हाथ अपने पर रखिए। अगर आपके शरीर में बहुत सारी बीमारियां हैं, अपनी छाती पर, सीने पर या सिर पर अपना हाथ रखिए। मैं प्रार्थना करता हूँ। मैं उससे पहले चंद सेकंड देता हूँ, आप खुद अपना मुंह खोलकर मांगिए आप क्या चाहते हो। अगर आपको शरीर में कोई तकलीफ नहीं लेकिन आपको अच्छी नौकरी चाहिए, हाथ उठाकर कहिए प्रभु यीशु मुझे नौकरी दे। अगर आपके बेटे बेटी की शादी के लिए अगर कोई अच्छा रिश्ता चाहिए, हाथ उठाकर यीशु से कहिए प्रभु मैं अपना हाथ आपको दिखाती हूँ, दिखाता हूँ और कहता हूँ, कहती हूँ प्रभु मेरे बेटी के लिए अच्छा रिश्ता तू लिया, मेरे बेटे के लिए अच्छा रिश्ता लिया। अगर बच्चे पढ़ते नहीं है तो बच्चों पर आप, आप अपना दोनों हाथ रखिए, दो बच्चे तो दोनों हाथ एक एक पर रखिए। अगर तीन चार बच्चे तो तीन तीन चार बच्चों को कहिए आप अपना एक दूसरे का हाथ पकड़ ले, फिर किसी दो के ऊपर बारी बारी से आप हाथ रखिए। और मैं अभी दुआ करवाता हूँ, आप प्लीज हाथ रखकर कहिए अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए, अपने घुटनों के दर्द के लिए यीशु से कहिए प्रभु मेरा दर्द तू ले ले, मुझे चंगा कर। अगर आपकी हैवी बॉडी है, ओवरवेट है, आपका शरीर बहुत ज्यादा वेट हो चुका है, आप अपने पर हाथ रख के कहिए कि प्रभु मेरा मेरा शरीर प्रभु बहुत वजन है वो कम हो जाए, प्रभु मैं मेरा वजन कम करना चाहती हूँ, करना चाहता हूँ। आप कहिए प्रभु यीशु मेरा वजन कम हो जाए, मेरी पेट की सारी तकलीफें दूर हो जाए। आप प्रार्थना कीजिए प्यारो, प्रार्थना कीजिए। आइए मैं आपके लिए दुआ करता हूँ। प्रभु यीशु, मैंने और हम सब ने अपनी इच्छाओं को तेरे आगे प्रभु प्रकट किया है। हम जो चाहते हैं प्रभु यीशु हाथ दिखाकर हमने आपसे कहा है। मैं दुआ करता हूँ मेरे और इन सब के और हम मेरे माँ बाप, भाई बहन, हस्बैंड वाइफ, परिवार, दोस्त, सारे नेबर्स के लिए, हम सब के लिए प्रभु यीशु पश्चाताप करता हूं मैं। आपकी आज्ञाओं के विरुद्ध हम चले पिता, हम दुष्ट मार्गों पर चले हैं, आपकी सलाह नहीं मांगी, आपकी सलाह मांगकर हम उस पर चले नहीं है, अपनी इच्छाओं के अनुसार चले हैं। हाँ प्रभु, वही लज्जा का कारण, निंदा का कारण हमारे लिए बना है, हमारे परिवार के लिए, मेरे और यहाँ पर उपस्थित सारे लोगों के, हमारे परिवार दोस्तों के लिए हम क्षमा मांगते हैं। प्रभु यीशु मसीह के लहू में हमें धोकर शुद्ध करे। हमारे जितने भी अपराध है, आज्ञा भंग के पाप है, यीशु मसीह के नाम में हमें क्षमा करे। यीशु के लहू में हमें धोकर शुद्ध करे पिता, ऐसी मैं दुआ करता हूँ। ये सारे प्रियजन जो तेरे दास दास है, तेरे लोग हैं, पहली बार प्रभु प्रोग्राम में और ऑनलाइन चर्च सर्विस में शामिल हुए, हमारे अपराधों को प्रभु यीशु के लहू में धो दीजिए। हमें पिता माफ करे दयालु प्रभु, हमारे सारे अपराध मिटा दे यीशु के नाम से, आपके अनुग्रह के कारण दया से प्रभु सारे अपराध मिटा दे। मैं प्रार्थना करता हूँ प्रभु यीशु मसीह के लहू की सामर्थ्य इनके घुटनों से, इनके सीने से, दिमाग से, आंखों से, शरीर के हर एक हिस्सों से यीशु का लहू बहना शुरू करे। और इसी वक्त सारी बीमारियों को मैं डांटता हूं। <coughs> मैं वो कैंसर, वो आर्थराइटिस, वो जो वेन ब्लॉक है, हार्ट डिसीज है, किडनी में इंफेक्शन है, कोविड नाइनटीन कोरोना वायरस का संक्रमण है, चाहे कोई भी बीमारी है, यीशु मसीह के नाम से, यीशु नाजरी के नाम से डांट कर कहता हूं, कोरोना वायरस दूर हो, सारी सारी जो जो बीमारियां है दूर हो जाए शरीर से। इस वक्त मैं सारे प्रभु के दास दासियों को आजाद करता हूं प्रभु यीशु मसीह के नाम से। इनको बीमारियों से मैं छुड़ाता हूं, ये बीमारियों से मैं उनको आजाद करता हूं यीशु के नाम से। मैं मैं बीमारियों की जगह में अच्छी हेल्थ उन पर घोषित करता हूं प्रभु यीशु मसीह के नाम से। अच्छी हेल्थ, अच्छी सेहत में हम सब पर घोषित करता हूं। पिता मेरी दुआ है यशायाह 53 4-5 आयत के अनुसार पिता मैं इसी वक्त मैं यीशु मसीह के नाम से पिता परमेश्वर मैं इसी वक्त मैं तेरे दास दासियों के, तेरे लोगों को सेहतमंद घोषित करता हूं। यीशु मसीह का लहू उन पर घोषित करता हूं। साम 91 का प्रोटेक्शन हम प्रभु तेरे दास दासियों पर, तेरे लोग पर, तेरे जन पर, परिवार पर, जो उनसे और हमसे जुड़े हुए इन सब पर पिता मैं साम 91 का प्रोटेक्शन घोषित करता हूं। और 53 यशायाह 53 4-5 आयत के अनुसार प्रभु यीशु के कोड़े खाने से जो चंगाई हमें मिली है, वो चंगाई हमारे शरीरों में मैं स्वीकार कर लेता हूँ, क्लेम करता हूँ यीशु मसीह के नाम से।
दुष्ट आत्माओं को, शैतान को, श्रापों को, शैतानी आत्माओं को, हर एक जो शैतानी विद्या इनके विरुद्ध हुई है, शैतान तेरे साथ तेरे कामों को यीशु के लहू में बांधता हूं। मत्ती अठारह अठारह, लुका दस उन्नीस, नाहूम एक अनुसार मेरे पांव के तले कुचल कर यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम से सारी विद्या, सारे श्राप, सारी बीमारियां, शैतान और दुष्ट आत्मा उनके कामों को मैं विफल घोषित करता हूं प्रभु यीशु के नाम से। प्रभु यीशु, मैं प्रार्थना करता हूं इनके लिए प्रभु, उनके बेटे बेटी के लिए, उनके लिए अच्छा रिश्ता तू ले आ प्रभु, अच्छा लाइफ पार्टनर उनको दे यीशु के नाम में प्रार्थना करता हूँ। पिता, उनको अगर अच्छी नौकरी चाहिए, कोई भी आशीष चाहिए, उन्होंने जो भी मांगा है प्रभु तू उनके द्वारों को खोल दे यीशु के नाम में। मेरे प्रभु यीशु के नाम से मैं उनकी नौकरियों के लिए द्वार खोल देता हूँ, अच्छे रिश्तों को उनकी, उनके लिए द्वार खोलता हूँ प्रभु। मैं बीमारियों की जगह पिता हम सब के लिए मैं सेहतमंद लाइफ यीशु के नाम में मांग लेता हूँ। पिता यीशु मसीह का लहू उनके घर चौखटों के पर हम सब पर मैं छिड़क देता हूँ और साम 91 का प्रोटेक्शन घोषित करता हूँ। पिता सारी बीमारियों से और सारे ऐसे शैतान और मनुष्य की गलत इच्छाओं से प्रभु उनको बचाए रखे। जिनका भी कोर्ट केस, पुलिस केस चल रहा है पिता, उसका अंत आए, उनको तू सुरक्षित बाहर ले आ, यीशु के नाम में मांगते हैं, सुने और कबूल करे पिता, आमीन। आइए परमेश्वर की तरफ से आशीष मांगे। पिता परमेश्वर का प्रेम, पवित्र आत्मा की सहभागिता और प्रभु यीशु की शांति और संगति हम सबके साथ आज से लेकर हमेशा तक बनी रहे, यीशु के नाम में, आमीन, आमीन।